Hello everyone, welcome to Magnet Brains. मैं शांतनु आपका स्वागत करता हूं आज के सेशन में। और सबसे इंपॉर्टेंट बात आपको बताना चाहता हूं कि हमारा कारवां जो है आज सेकंड लास्ट डे पे आ चुका है भाई। उनतीसवां दिन हम आपके सामने लेके आ चुके हैं मॉडल पेपर। और ये मॉडल पेपर हमारे सामने कौन सा छठवां, भाई छह लगातार मॉडल पेपर लेके आ चुके हैं और उनतीस दिन हमने आपके सामने स्पेंड करा है। तो भाई उम्मीद है कि आपको बड़ा मजा आया होगा। सेशन स्टार्ट करूं उसके पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप मुझे फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना। और एक इंपॉर्टेंट बात और बता दूं आपको क्या, कि मैं आपको आज इसमें भी एक होमवर्क दूंगा। हर सेशन में एक होमवर्क जरूर देता हूं जिसका आंसर आप कमेंट बॉक्स करके जरूर मुझे बताना, कमेंट करके बताना कमेंट बॉक्स में जाके। तो आज भी एक होमवर्क मिलने वाला है, तो तैयार हो जाओ मेरे सेशन में भाई। और ये रहा पहला क्वेश्चन यहाँ पे सामने। और ये देखो पहला क्वेश्चन जो है एक बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है। आठ लोग हैं, स्क्वायर टेबल के चारों तरफ बैठे हैं, सेंटर आउट की कंडीशन यहाँ पे बोले ऐसे सारे के सारे सेंटर फेसिंग है। तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है भाई, ऐसा नहीं है कि सिंपल क्वेश्चन नहीं आते, सिंपल क्वेश्चन भी आते हैं एग्जाम में और आपसे बनते हैं। चलिए एक बार इंग्लिश में देख लेते हैं इसको। आप ना वीडियो को पॉज करके, वीडियो को पॉज करके बनाया करो बेटा, ताकि उससे आसानी से चीजें बन पाए। चलो मैं उम्मीद है आपने बनाया होगा इसको, उम्मीद है कि आपने इसको बनाया होगा और सही सही बनाया होगा। तो चलो भाई बनाते हैं इसको। आठ का डायग्राम, ये देखो ऐसे चार कॉर्नर चार मिडिल, ठीक है, सेंटर फेसिंग है इसमें। V is seated second right of T, T के राइट सेकंड पे कौन आएगा? V, ये देखो V आ गया। आगे देखो three person between V and U, एक तो ऑब्वियसली बात है आमने सामने हो जाएंगे V और U। S जो है ना वो U के लेफ्ट सेकंड पे, तो बहुत सिंपल क्वेश्चन था बेटा, S यहां आ जाएगा। S और X जो है वो इमीडिएट नेबर्स हैं लेकिन सेम साइड पे नहीं है। S और X, S और X सेम साइड पे नहीं है लेकिन नेबर है यहाँ पे। अच्छा ठीक है भाई, आगे देखो यहाँ पे W और Z के बीच में कितना, यहाँ पे एक बार इस लाइन पढ़ लोगे। S और X जो है immediate neighbour but not on a same side. अच्छा एक बात बताओ, आ, ये जो लाइन थी S is second left of U, U के लेफ्ट सेकंड पे S हो जाएगा और उसके पहले की लाइन जो देखा जाए यहाँ पे three person between V and U था ना, V और U के बीच में तीन बंदे हो जाएंगे और T के राइट सेकंड पे V हो जाएगा। और यहाँ पे एक बार ऊपर पढ़ लेते हैं, square table such a way the three two person were. अच्छा भाई कहानी कुछ ऐसी है, देखो भाई, two person were seated on each edge, edge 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 समझ रहे हो क्या होता है? एज मतलब होता है बीच में। अब अगर ऐसा हुआ ना तो कहानी कुछ ऐसी होने वाली, रुक जाओ, चेंज थोड़ा सा कैसे माहौल होगा बेटा, ये देखो ऐसे चेंज होने वाला है, ऐसे चेंज होने वाला, रुक जाओ, ऐसे चेंज हो जाएगा, तभी तो गड़बड़ हुआ था यहाँ पे। ऐसे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ ऐसे होगा बेटा। और अगर ऐसे हुआ तो आप क्वेश्चन शुरू कर दो जल्दी से। V is second to the right of T, तो T के राइट सेकंड पे यहाँ पे V आ जाएगा ऐसा। अच्छा हाँ, एक ऐसा केस बन सकता है बेटा जिसमें देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ऐसा हो सकता है कि T यहाँ पे हो तो एक और दो पे V यहाँ आ जाए, ठीक है, ऐसा भी हो सकता है। V और U के बीच में तीन बंदे, तो एक दो तीन छोड़ के यू यहाँ पे, एक दो तीन छोड़ के तो यू यहीं आएगा, आमने सामने कह सकते हैं इसको। एक दो तीन छोड़ के यू यहाँ पे, या फिर एक दो तीन छोड़ के तो वी यू, वी और यू आ गया इसमें। एस जो है वो यू के लेफ्ट सेकेंड पे, एस एस, ठीक है। और आगे बोला गया एस और एक्स नेबर्स हैं भाई, लेकिन एक ही साइड पे नहीं है, तो यहाँ पे इसमें एक्स यहाँ आ जाएगा और इस वाले में जो एक्स आएगा बेटा, इस माफी चाहूंगा, इसमें जो एक्स आएगा एस और एक्स यहाँ आ जाएंगे, ठीक है। आगे देखो, one person between W and Z, बेटा डब्ल्यू और जेड के बीच में एक बंदे होने वाले हैं यहाँ पे, तो ये देखो डब्ल्यू और जेड के बीच में एक बंदे हो जाएंगे, कंडीशन चेंज हो सकती है इनकी इधर उधर में, है ना। ये देखो आगे देखो जरा, इसको आगे पढ़ लेते हैं। उसमें और भी एक जगह है क्या खाली? नहीं, उसमें तो बस सही है। हाँ यहाँ भी हो सकता है, डब्ल्यू इधर भी हो सकता है, तो एक काम कर लेते हैं, रुक जाओ, इसको हटा लो। डब्ल्यू और जेड के बीच में कितने लोग हैं? एक लोग यहाँ पे हो गया। आगे क्या बोला गया, W is the second left of Y, W Y के लेफ्ट सेकंड पे। अच्छा डब्ल्यू अगर वाई के लेफ्ट सेकंड पे होने वाला है बेटा, यार एक बात बताओ, वाई के लेफ्ट सेकंड में डब्ल्यू होगा तो इसका मतलब वाई यहाँ हो जाएगा, लेफ्ट सेकंड पे डब्ल्यू यहाँ हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि सब सेंटर देख रहे हैं तो यहाँ पे कौन हो जाएगा, जेड, ठीक है। वाई के लेफ्ट सेकंड पे डब्ल्यू, वाई के लेफ्ट सेकंड पे डब्ल्यू और यहाँ पे कौन हो गया, जेड। क्वेश्चन तो सब बन गया सर, आगे देखो जरा सा। W was seated second left of Y, at least one person between S और Z। S और Z के बीच में एक बंदा तो होना चाहिए एटलीस्ट एक, when counted left और राइट। अच्छा ठीक है, इसमें देखो S और Z के बीच में एक भी बंदा नहीं, तो ये केस गलत हो जाएगा, ये केस सही हो जाएगा, खत्म हो गया क्वेश्चन। अब आगे आ जाओ, क्वेश्चन खत्म तो बनाते हैं इसको पहले। हिंदी इंग्लिश देख लो बेटा, इसमें क्वेश्चन क्या है, ठीक है भाई, ये लो। हाउ मेनी पर्सन, बताओ एस के बाएं गिनने पर एस और जेड, जेड और एस के बीच में कितने? एस का बायां कहाँ होगा भाई, इधर साइड होगा, तो एक दो तीन चार, चार लोग आएंगे आंसर में। एस और जेड के बीच में कितने आ गए, चार, एस के बाएं से गिनने पर चार एक जैसे, कोई एक अलग है बेटा, U Y, U Y, X V, X V, X V आमने सामने, टी वाई आमने सामने, वी जेड आमने सामने, नहीं नहीं वी जेड आमने सामने नहीं है, डब्ल्यू यू देखो जरा सा, डब्ल्यू यू देखो आमने सामने। इसका मतलब एक बात देखो यहाँ पे, तो यू वाई की बात अगर करें अलग अलग है, ठीक है। एक्स वी की बात करें बेटा, एक्स वी की बात करें तो एक्स वी आमने सामने दिख रहा है, टी वाई की बात करें टी वाई आमने सामने दिख रहा है, वी जेड की बात करें वी जेड, और यहाँ पे डब्ल्यू यू, डब्ल्यू यू आमने सामने दिख रहा है। तो यहाँ पे क्या बोला गया इसमें, किस तरीके से यहाँ पे अलग दिख रहे हैं, यहाँ पे ये किस तरीके से निम्नलिखित चार में से निश्चित समूह से, ठीक है। यहाँ पे जो क्वेश्चन बोला गया है वो ऐसा बोला गया है कि कोई एक है जो अलग है। मेरे ख्याल से ना इसमें यही थोड़ा सा एक मुझे लग रहा है एरर होगा। U V W Y X Y X two, ठीक है, टी यू वी. यहाँ पे जो क्वेश्चन यहाँ पे दिखाई दे रहा है मुझे डब्ल्यू और जेड के बीच में एक सब कुछ तो ठीक है, मैं इसको नीचे लिख दे रहा हूँ यहाँ पे थोड़ा सा, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ठीक है ना बेटा। S Y V W T Z U X, ठीक है, और सारी कंडीशन इसमें मैच भी है। तो कुछ एक बार मिलाओ जरा, कहीं हो सकता है हम लोगों ने गलत कर दिया और लिखने में, है ना, जल्दी जल्दी में गलत कर दिया हो। वी जो है वो टी के राइट सेकंड पे है क्या? हाँ बिल्कुल सही था। इसमें तीन लोग बैठेंगे वी और यू के बीच में, तो एक दो तीन छोड़ के यू, एक दो तीन छोड़ के यू, ठीक है बेटा। S is second left of U, U के लेफ्ट सेकंड पे एस है क्या? हाँ बिल्कुल सही है बेटा। और एस और एक्स जो है वो इमीडिएट नेबर है लेकिन सेम साइड पे नहीं है, ठीक है। आगे इसके बाद क्या बोला था, one person between W and Z, W और जेड के बीच में एक लोग हैं क्या? हाँ हैं बेटा। डब्ल्यू जो है वो लेफ्ट है वाई के सेकंड पे, तो वाई के लेफ्ट सेकंड पे डब्ल्यू है क्या? बिल्कुल सही है। Rightly is one person seated में ऐसा, ठीक है। यहाँ पे तो यार ये बात सही है, क्वेश्चन सही था, मुझे लग रहा है ऑप्शन के रिगार्डिंग वहाँ थोड़ी सी चीज़ें गलत होने वाली। Does not belongs to the group. अच्छा यू और वाई की बात करेंगे तो यू और वाई जो है आमने सामने नहीं है बेटा। एक्स वी आमने सामने दिख रहा, टी वाई आमने सामने दिख रहा, वी जेड, वी जेड देखा जाए यहाँ पे तो वो आमने सामने नहीं दिख रहा, और डब्ल्यू यू आमने सामने दिख रहा। तो मुझे ऐसा लग रहा है ना यहाँ पे वी के साथ जो होगा वो एक्स होने वाला था, तो इसका आंसर जो हो जाता वो क्या हो जाएगा बेटा, एक्स वाई यू वाई हो जाएगा इसका आंसर इस तरह से। मुझे लग रहा है वो बाई मिस्टेक लिखा गया यहाँ पे, ठीक है। ये देखो यहाँ वी जेड है, मैं ध्यान नहीं दिया इस पर, देखो इंग्लिश में लिखा, हिंदी में लिखा गया वी जेड, ठीक है। आंसर आएगा यू वाई, मुझे लगा गलत हो गया यहाँ पे, ठीक है सही था। आगे आ जाओ, यहाँ पे क्या था, what is the position of W with respect to T. W का स्थान टी के संदर्भ में क्या है बेटा, तो डब्ल्यू टी के कहाँ, इमीडिएट राइट में, ऑप्शन नंबर बी, बी के साथ जाएंगे बेटा आंसर। नेक्स्ट ये देखो बेटा कौन सा गलत है, एक्स वी के सामने है क्या, ठीक है। जेड यू के राइट सेकंड पे क्या, जेड यू के राइट सेकंड पे है क्या, नहीं भाई, जेड यू के तुरंत राइट में। कौन सा गलत बोला गया ना, जेड यू के जस्ट राइट में। आई जो है वो इमीडिएट लेफ्ट है डब्ल्यू के, डब्ल्यू के इमीडिएट लेफ्ट में आई है क्या, जेड वॉज, अच्छा I was, यहाँ पे I was W के ठीक बाएं है ना, आई तो इसमें है ही नहीं क्वेश्चन में, वो टी होगा मेरे ख्याल से, ये टी होगा, ठीक है, ये टी होगा बेटा, क्योंकि आई तो क्वेश्चन में नहीं है, टी है। और एस ये भी सही होगा, तो आंसर ये वाला गलत हो जाएगा। S was seated immediate right of Y, S Y के जस्ट राइट में, हाँ ठीक है, तो आंसर आएगा इसका सी वाला ऑप्शन, वो टी है बेटा, आई नहीं है ना, क्योंकि आई तो क्वेश्चन में नहीं था। और आगे देखो यहाँ पे क्वेश्चन क्या था भाई, सेकंड राइट ऑफ वाई देखो कौन है, वाई के राइट सेकंड पे कौन आएगा यार, तो वाई के राइट सेकंड पे कौन आएगा, एक्स आ जाएगा, एक्स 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 एक्स, ठीक है। नेक्स्ट ये खत्म हो गया बेटा, उड़ाओ इसको जल्दी से, पांच क्वेश्चन इसके जल्दी से उड़ा देते हैं, जल्दी से उड़ाओ इसको, आंसर क्या आएगा।
यहाँ पे देखो पी से एम अगर चलेंगे तो पी से एम जा रहे हैं हम लोग यहाँ पे, तो यहाँ पे प्रेफरेंस किसको देंगे, ग्रेटर को, और अगर ग्रेटर को प्रेफरेंस देंगे तो यहाँ पे लेस देन है, खत्म करो। एम से जे की बात करें अगर, तो एम से जे की बात करेंगे तो ये देखो पीछे से आगे जाएंगे, प्रेफरेंस लेस देन को देंगे, और ये साइन पलट जाएगा ना तो ऐसे ही हो जाएगा। यहाँ पे दिख रहा है क्या सही है, तो आंसर आएगा इसका क्या, second, only second option number first आएगा, फर्स्ट आ जाएगा बेटा आंसर इसका, बहुत आसानी के साथ आ जाएगा। नेक्स्ट देखो जरा सा टी ए ए जाना बेटा, पीछे से आगे जाओगे साइन पलट जाएगा, ये वाला साइन पलटेगा तो कैसा हो जाएगा, ऐसा, सही है। वाई से के अगर चलते हैं, वाई से के अगर जाओगे साइन ऑपोजिट है, गलत कर देंगे, आंसर आएगा ओनली फर्स्ट फॉलो, बिल्कुल सही था। ये पांच क्वेश्चन तो आपको इस तरह से बनाना है कि आपके सामने क्वेश्चन आए और आपको बनता चला जाए। हालांकि यहाँ पे दो ही क्वेश्चन दिए गए थे, मेरे ख्याल से दो ही क्वेश्चन दिए जाते हैं। यहाँ पे जरा इस क्वेश्चन को उड़ाओ जरा सा, इसके आंसर्स लिखने के लिए पहले मैं आपको एक काम करता हूँ, क्वेश्चन लिख लेता हूँ, उसके बाद आंसर्स निकालता हूँ। न्यू पॉलिसी का निकालना है, न्यू पॉलिसी। नेक्स्ट, ठीक है, यहाँ पे जो है ये क्वेश्चन को लिखना पड़ेगा, स्मॉल रेट कट का कोड है S H R E T Y. तो किसका पूछा गया था बेटा आपको, कंटिन्यूअस बिग, ठीक है, टी आई एन ओ, यहाँ यहाँ एन है बेटा, ठीक है। ये दूसरा क्वेश्चन था। तीसरा क्वेश्चन पूछा था बेटा आपको कि R E G I M E. चौथा क्वेश्चन था इसमें क्या था, remain big skill, remain big skill, ठीक है। और पांचवा क्वेश्चन था स्मॉल सेविंग। बस भाई इसको आप जल्दी से करोगे, सॉल्व कर लेते हैं और क्वेश्चन हमारा यहां से डन हो जाएगा, ठीक है। ये देखो यहाँ पे क्वेश्चन था हमारा कुछ ऐसा, चलो जल्दी सॉल्व करते हैं। पहला क्वेश्चन निकालना आपको बेटा क्या है, न्यू पॉलिसी का। तो सबसे पहले देखो यहाँ पे क्या था, न्यू यहाँ दिख रहा है आपको, न्यू यहाँ पे, और न्यू कहाँ दिख रहा है, इसमें न्यू है क्या नहीं, इसमें न्यू है क्या नहीं, इसमें देखो न्यू है क्या नहीं। न्यू अगर फर्स्ट में तो इसका कोड भी फर्स्ट में होगा। ई एम नीचे दिख रहा हो नहीं सकता, के एस, के एस यहाँ दिख रहा होगा नहीं, जी ए, जी ए बेटा कहाँ दिख रहा है आपको, जी ए कहीं नहीं दिख रहा, हो सकता है। पी एम कहीं दिख रहा है क्या, हाँ हो सकता है, तो आंसर आएगा इसका जी ए। तो भाई यहाँ पे नोटिस करोगे आप, इसका आंसर तो आ गया जी ए, जी ए, ठीक है। और उसके बाद पॉलिसी का निकाल लो बेटा जल्दी से। पॉलिसी कहाँ दिख रहा है आपको इसमें, पॉलिसी पॉलिसी पॉलिसी, नीचे पॉलिसी है, यहाँ पे पॉलिसी नहीं है, यहाँ पॉलिसी नहीं, यहाँ नहीं, तो ये भी पॉलिसी नहीं, यहाँ पे, यहाँ भी नहीं है, यहाँ भी नहीं है। पॉलिसी सिर्फ लास्ट में, तो उसका कोड भी लास्ट में होगा बेटा। और अगर लास्ट की बात करें तो जे के कहीं दिख रहा है क्या ऊपर, जे के नहीं दिख रहा, S H S H S H है यहाँ पे दिख रहा, जे के जी के कहीं दिख रहा क्या, जी के दिख रहा, ये नहीं होगा बेटा। के एस ऊपर कहीं दिख रहा था, तो आंसर आएगा जे के। तो यहाँ पे आंसर आ गया जी ए जे के, तुरंत आंसर निकालो और आंसर निकालने के साथ ही क्वेश्चन को खत्म करो। नेक्स्ट आ जाओ बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो यहाँ पे क्या था, R E G I M E, R E G I M E का वर्ड देखो, रेगमी यहाँ पे कहाँ दिख रहा है, यहाँ पे, यहाँ दिख रहा, और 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 कहीं नहीं दिख रहा। फर्स्ट लास्ट में कॉमन क्या दिख रहा है बेटा, के एस, के एस जो है वो फर्स्ट लास्ट में कॉमन दिख रहा, तो इसका आंसर के एस आ जाएगा, जल्दी से आ गया। Remain big skill, small saving का निकालो जल्दी से, पहले स्मॉल सेविंग का कर लो, पहले छोटे छोटे क्वेश्चन निकाल लो। सेविंग का निकालो यहाँ से, सेविंग यहाँ दिख रहा, सेविंग यहाँ दिख रहा। अब देखो यहाँ पे अगर सेविंग वर्ड यहाँ दिख रहा बेटा तो इसका कोड भी कहाँ होगा, सेकंड और थर्ड में। तो सेकंड और थर्ड में कौन सा कोड कॉमन जो दिख रहा है एकदम सटीक आपको दिखाई दे, तो बेटा आप नोटिस करोगे ई एम कॉमन दिख रहा है इसमें, और कोई कॉमन नहीं दिख रहा, तो इसका मतलब सेविंग का ई एम हो जाएगा, ई एम हो जाएगा इसमें, ठीक है। और इसके अलावा स्मॉल का देखो क्या लग रहा है इसमें, स्मॉल, ये रहा स्मॉल, तो स्मॉल का कोड यहाँ दिख रहा है आपको, स्मॉल लास्ट में दिख रहा, तो सेकंड और लास्ट में सबसे कॉमन क्या दिख रहा है इसमें, सेकंड लास्ट में कॉमन क्या दिख रहा है बेटा, तो आप कहोगे सर जी के कॉमन दिख रहा, तो बस ठीक है खत्म करो, स्मॉल का जी के हो जाएगा, जी के और ई एम हो जाएगा आंसर इसका, ठीक है डन। हमने किसका निकालना था, स्मॉल, अभी ये निकालना है हमको, यहाँ देखो यहाँ पे रिमेन बिग स्किल, बिग का पहले निकालो जरा सा, ये देखो बिग यहाँ दिख रहा, बिग यहाँ दिख रहा, और कहीं है क्या नहीं, तो बिग सेकंड और लास्ट में तो कॉमन देखो क्या दिख रहा है इसमें, सेकंड लास्ट का कॉमन क्या दिख रहा, तो आप कहोगे सेकंड लास्ट में जो कॉमन दिख रहा था दैट इज जी के, और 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 अच्छा वहां पे स्मॉल का हमने जो जी के लिखा है ना, तो बिग का भी तो जी के होगा। अच्छा जी के के अलावा दो और कॉमन दिख रहे होंगे इसमें, एक और कॉमन दिख रहा होगा देखो जैसे एस एच, एस एच दिख रहा, तो यहाँ पे जी के के साथ एस एच आ सकता है बेटा। यहां पर भी देखो बिग का भी जी के एस एच आ जाएगा, और स्किल है ना भाई, एस एच और कहीं है नहीं यहाँ पे, और जी के भी कहीं और नहीं दिख रहा है ना। स्किल का देखो क्या होगा, स्किल, स्किल वर्ड कहाँ दिख रहा है आपको, skill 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 है ही नहीं, और अगर स्किल वर्ड नहीं दिखाई दे रहा है तो इसका कोड भी बेटा नहीं दिखाई देगा। रिमेन का निकालो जरा, रिमेन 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 यहां दिख रहा, एक जगह रिमेन दिख रहा, बस एक ही जगह दिख रहा, तो इसका कोड भी एक ही जगह होगा। वी टी है क्या ऊपर है, ई एम है कहीं पे, P M P M P M हाँ ऊपर है, बी आर आंसर आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे रिमेन का बी आर आ जाएगा, वो तो छोड़ दो उसको, सब हो गया। एक और बचा बेटा, आपको निकालना है continuously, continuous big, continuous big, continuous big, continuous यहां दिख रहा है बेटा, कंटिन्यूअस यहां दिख रहा है आपको, कंटिन्यूअस और नहीं दिख रहा। इन दोनों में कॉमन क्या दिख रहा है बेटा आप नोटिस करो, तो इन दोनों में कॉमन जो दिख रहा है हमको वो दिख रहा है हमारा ई एम, और ई एम हमको नोटिस करने पर दिख रहा है नीचे भी, तो ये तो नहीं होगा। एस एच के एस नहीं है, ई एम और वी टी दिख रहा है। कंटिन्यूअस दोनों में कॉमन है ना भाई, तो अगर कंटिन्यूअस और तो नहीं कहीं पे दिख रहा आपको, कंटिन्यूअस नीचे भी तो है यार, यहाँ है देखो। अब इन तीनों में कॉमन क्या दिख रहा है आपको? P M P M P M दिख रहा है क्या? पी एम नहीं दिख रहा, जी ए नहीं दिख रहा, के एस ई एम, हाँ यार ई एम तो दिख रहा मुझे। और एक बात बताओ मुझे, हमने यहाँ पे ई एम दिखाया सेविंग का, क्या सेविंग भी तीनों जगह दिखाई दे रही है आपको? नहीं, सेविंग आपको दिखाई दे रही है सेकंड में और सेविंग दिखाई दे रही है थर्ड में। तो सेकंड थर्ड में कॉमन क्या दिख रहा है बेटा? ई एम तो नहीं हो सकता, वी टी हो जाएगा यार, वी टी हो जाएगा। यहाँ पे मैंने जो लिखा है ना ये वी टी हो जाएगा ऐसे, तो यहाँ पे हो जाएगा ई एम हो जाएगा। किसका बेटा? कंटिन्यूअस का आंसर ई एम हो जाएगा। और बिग, बिग का देख लो जल्दी से, बिग का, बिग अगर हमको सिर्फ यहीं दिखाई दे रहा है तो इसका कोड भी, अच्छा यहाँ भी दिखाई दे रहा है, तो बिग देखो सेकंड में और लास्ट में दिखाई दे रहा है बेटा। सेकंड लास्ट में कॉमन क्या दिख रहा है आपको? एस एच, एस एच। अब अगर एस एच की बात करें तो एस एच दो जगह कॉमन दिखाई दे रहा है। ऐसा एस एच के अलावा कोई दिख रहा है बेटा? जे के है नहीं, जी के, जी के दिख रहा है मुझे यार, जी के भी दिख रहा है, यानी जी के। और नोटिस करो यहाँ पे एस एच आपको ऑलरेडी दिया गया किसी एक का कोड, तो इसका मतलब कंफर्म हो जाएगा जी के कोड हो जाएगा बिग का। और अगर जी के कोड हो जाएगा बिग का तो ये हमारा बन के आ चुका है, उसकी मदद से जी के कंफर्म हुआ इसमें, ठीक है। अब आ जाओ यहाँ पे क्वेश्चन पे। पहला क्वेश्चन न्यू पॉलिसी, उड़ाओ जरा। S H G K V T, V T चाहिए मुझे पहले, देखो वी टी नहीं, वी टी नहीं, वी टी नहीं, न्यू पॉलिसी है ना हमारा, सॉरी कहाँ गया न्यू पॉलिसी, ये रहा। जी ए और जे के, जी ए और जे के ऑप्शन आ, जी ए और जे के कहाँ दिख रहा है आपका? J K G A option number last वाला, लास्ट वाला आएगा बेटा इसका आंसर। ये देखो डन हो गया। इसमें देखो नेक्स्ट, इसका आंसर मैंने तो निकाल दिया, E M G K option number कौन सा, बी वाला, ई एम जी के, ठीक है डन। तीसरा देखो रेगमी, रेगमी का आंसर क्या आएगा? K S, K S option number D. ये देखो तुरंत आंसर आते हैं बेटा, बनते चले जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन उठाओ जरा सा। Remain big skill, B R G K G S, B R B R B R नहीं है, बी आर इसमें है, इसमें है बी आर, इसमें नहीं है, इसमें है। और बी आर के बाद हमको जी के जी एस चाहिए इसमें, इसमें कहीं जी के नहीं दिख रहा, इसमें जी एस नहीं दिख रहा, तो ये दोनों हटा दो, आंसर आएगा ये लास्ट वाला। खत्म, पांच क्वेश्चन उड़ा दिया आपने। स्मॉल सेविंग का निकालो बेटा जल्दी से, स्मॉल सेविंग का एस एस जी के या वी टी, वी टी चाहिए मुझे यार, वी टी चाहिए मुझे, वी टी यहाँ नहीं दिख रहा, यहाँ नहीं दिख रहा, यहाँ नहीं दिख रहा। वी टी के साथ एस एच या जी के चाहिए, तो एस एच यहाँ दिख रहा और यहाँ क्या दिख रहा, जी के दिख रहा है क्या? नहीं, तो आंसर आएगा इसका S H, S H V T आ जाएगा। पांच क्वेश्चन आपके इस तरह से बन गए बेटा, और ये पांच क्वेश्चन आपको नई उम्मीद देके चले जाते हैं, ठीक है भाई। लो अच्छा उड़ाओ इस क्वेश्चन को, ये जल्दी से क्वेश्चन उड़ाओ, इसको बहुत जल्दी समझना है और बहुत स्पीड में बनाने की कोशिश करना है, क्योंकि Prelims में ना उड़ा देना है क्वेश्चन को, ये तो तय मानो, ठीक है, ये तो तय मानो। चलो आज इंग्लिश देखो इसका, ये देखो इसका इंग्लिश वर्जन, ठीक है, डन। चलो उम्मीद है आपने स्क्रीनशॉट लेके ट्राई किया होगा। नौ लोग एक लाइन में बैठे हैं, चलो इसको ऐसे बना देते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ठीक है। सब साउथ में देख रहे हैं, मतलब आपको ऊपर दिखाना है इनको, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। नॉर्थ देखें साउथ देखें, अगर सब एक ही दिशा में देखते हैं तो ऊपर दिखाया करो। Four person between A and C, A और सी के बीच में चार लोग हैं, तो इसको लिख लेता हूं मैं, एक दो तीन चार, ए और सी के बीच में चार है, और आई जो है ना वो सेकंड लेफ्ट है सी के, सी के लेफ्ट सेकंड में कौन है, आई हो गया, मान लो ऐसे कर दिया। इसमें ऐसा भी हो सकता है सी और ए, सेकंड लेफ्ट में कौन हो गया, आई हो गया, ऐसा भी हो सकता है, ठीक है। ए और सी जो है ना वो एंड पे नहीं आने वाले यार। तो एक बात बताओ, एक दो तीन चार, ठीक है, यहाँ पे दो केस बन जाएंगे यार। अगर मैं मान लेता हूँ ए सी ऐसे कर लेता हूँ, अगर यहाँ पे ए रखूंगा, ए तो रख, रख नहीं सकता, यहाँ सी रखना पड़ेगा, एक दो तीन चार, यहाँ पे ए आएगा। अगर सी को यहाँ रखो, एक दो सी, अच्छा यहाँ भी नहीं आ सकता ना, सी को तो यहीं रखना पड़ेगा बेटा, क्यों? क्योंकि सी के लेफ्ट सेकंड पे आई होगा, तो एक दो तीन चार, यहाँ पे ए आ गया। और ये देखो क्वेश्चन की ये कंडीशन डन हो गई बेटा। आगे देखो, टू परसेंट बिटवीन एच और आई, और यहाँ पर बोला गया एच और आई के बीच में दो लोग हैं। ये देखो आई यहाँ आ जाएगा, तो एक और दो छोड़ के यहाँ पे एक सेकंड रुको, एक और दो छोड़ के यहाँ पे एच आएगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ठीक है। सी के लेफ्ट सेकंड पे आई था बेटा इसमें, है ना। आगे देखो क्या था, टू परसेंट बिटवीन एच और आई हो गया यहाँ पे। आगे बोला गया number of person who are seated to the left of H, भाई एच के जितने लोग लेफ्ट में है ना उतने ही लोग आपके कहाँ पे हैं, ई के राइट में। तो एच के लेफ्ट में तीन है तो ई के राइट में तीन हो जाएंगे। तो ये देखो ई यहाँ आ गया, क्वेश्चन सिंपल था। बी और एच जो है, बी और एच वर इमीडिएट नेबर्स, ठीक है, बी और एच पड़ोसी हैं, तो ये देखो बी आ गया यहाँ पे, क्वेश्चन डन हो गया हमारा। और एफ और seated second right of D, D के राइट सेकंड पे एफ होगा, तो ये देखो क्वेश्चन हमारा सॉल्व हो गया। और यहाँ पर एक नाम बच गया इसमें बेटा, कौन सा नाम बच गया इसमें देखो, A B C D E F G, G आएगा बेटा यहाँ पे, है ना। क्वेश्चन बहुत सिंपल था और देखो सारे क्वेश्चन आपके यहाँ पे एग्जाम के ओरिएंटेड हैं भाई। ये देखो इसका आंसर अप्लाई करो, कौन सा कॉम्बिनेशन सही है इसमें कि ए जो है वो सेकंड लेफ्ट है किसके, ई के, ए जो है वो ई के लेफ्ट सेकंड पे है नहीं बेटा। तीन लोग बैठेंगे किसके, डी और एच के बीच में, डी और एच के बीच में दो हैं, खत्म। ए और ई पड़ोसी हैं क्या, ए और ई पड़ोसी नहीं है। ई जो है वो थर्ड राइट है सी के, सी के राइट थर्ड पे कौन है, ई, तो आंसर आएगा इसका बेटा चौथा नंबर, फोर्थ आ जाएगा आंसर इसका, ठीक है। नेक्स्ट ये देखो चार एक जैसे हैं, कोई एक अलग है, F D G H B, F D G H और बी, तो बी एकदम मिडल में आ रहा, बाकी सब मिडल में नहीं आ रहा, तो आंसर आएगा इसका क्या, बी आ जाएगा। नेक्स्ट What is the position of H with respect to E? H के रिस्पेक्ट में ई कहाँ पे? अच्छा, ई के रिस्पेक्ट में एच कहाँ है? तो लेफ्ट सेकंड आएगा, second left, second left, option number C. देखो सिंपल क्वेश्चन है भाई, ये पांच क्वेश्चन तो आपको बहुत तेज बनाने हैं। How many person were seated between D and I? D और आई के बीच में कितने लोग हैं बेटा? डी और आई के बीच में कितने आ रहे हैं? वन टू थ्री फोर और फाइव, पांच आ रहे हैं बेटा, तो आंसर आएगा इसका more than four D. D और आई के बीच में चार से ज्यादा लोग आ रहे हैं भाई। Who was seated third left of B? B के थर्ड लेफ्ट में कौन आएगा? वन टू थ्री यानी जी आ जाएगा, तो आंसर आएगा इसका जी। ठीक है, डन। नेक्स्ट, सिलॉक्स उड़ा दो बेटा जल्दी से, ये लो, जितना तेज करोगे उतना अच्छे से आप कर पाओगे। यहाँ पे ट्राई करो इसको जरा सा। देखो यहाँ पे क्या बोला गया, ऑल हिप्स आर बेंचेस, सारे के सारे हिप्स जो हैं वो क्या है, बेंचेस हैं। नो बेंचेस इज काइट, ठीक है, नो बेंचेस इज काइट और ऑल काइट्स आर कॉर्ड्स, ठीक है, done. No coral is a bench, वो कॉर्ड कोरल एक ही लिख लो यहाँ पे, है ना, कोई भी कोरल जो है वो बेंच नहीं है, गलत होगा क्योंकि नो मतलब पूरे की बात कर रहा है बेटा, और यहाँ पे देखो कोरल का इस पूरे के से ही रिलेशन नहीं है, तो इधर वाले बी से कैसे होगा? कोरल का सिर्फ कुछ पार्ट के में है ना, पूरा तो है ही नहीं। कोरल का नो मतलब याद रखना हंड्रेड परसेंट होता है बेटा, कोरल का इससे रिलेशन नहीं तो उससे किससे होगा, अगर सम होता तो सही हो जाता। No hip is a kite, कोई भी हिप काइट नहीं, हाँ बिल्कुल सही भाई, क्योंकि अगर पूरा पूरा बी जो है वो के नहीं है तो पूरा एच भी तो के नहीं है, तो आंसर आएगा ओनली सेकंड फॉलोज, ठीक है, डन। आगे देखो जरा ये वाला ट्राई करो, ये ट्राई करो बेटा, हिंदी में देख लो इसको जल्दी से, हिंदी में देखो और इंग्लिश वाले इंग्लिश में देखो जल्दी से, ट्राई करो इसको। देखो भाई, only a few shell are design, shell are design, ठीक है, ये हो गया ऐसे, और नो डिजाइन इज ये हो गया। At least some ants are shell, कुछ एंड्स जो है वो शेल हैं, गलत होगा। नो शेल आर एंट, ये भी गलत होगा। तो यहाँ पे इसमें देखो इधर और लग जाएगा फर्स्ट और सेकंड में। और design being shell is a possibility, design का शेल होना एक संभावना है क्या, बिल्कुल सही, तो आंसर आएगा फर्स्ट सेकंड इधर और, और लास्ट वाला सही है बेटा, आंसर आएगा बी। ये देखो यहाँ पे नो और सम के साथ इधर और लग जाएगा, अगर दोनों गलत होंगे एलिमेंट सेम हो जाएंगे, ठीक है, क्वेश्चन चेंज हो गया यहाँ पे। ये ट्राई करो जरा सा, इसको ट्राई करो जल्दी से, इसको जल्दी से ट्राई करो, आंसर क्या आएगा। यार एक बात बताओ, डेस्टिनेशन वर्ड आपके सामने दिया गया, ठीक है, destination, D E S T I N A T I O N, destination में सारे के सारे लेटर्स को उल्टा लिख दें तो राइट से सातवां कौन होगा, मतलब सारे के सारे लेटर को पलट दो तो राइट से सातवां कौन होगा। अगर राइट की बात करें बेटा तो राइट पे ये आ चुका होगा क्योंकि पूरा पलट गया है, तो राइट के अंत से सातवां अक्षर, तो one two three four five six seven, answer is A. बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था और I wish ऐसा पेपर आ ही जाए तो मजा आ जाएगा भाई साहब। ये लो हिंदी में जरा एक बार ट्राई करो, ये एक ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन है जिसको आप बहुत जल्दी सॉल्व करेंगे, ट्राई इट फास्ट।
ठीक है, इंग्लिश में देख लें बेटा इसको, ये देखो इंग्लिश में। वीडियो को पॉज करके बनाने की कोशिश किया करो, सिंपल ये तरीका अपनाया करो कि ये जो क्वेश्चन आपके सामने आते हैं ये सिर्फ इसीलिए आते हैं कि इन क्वेश्चंस को आप बहुत आसानी से कर पाओ। लो भाई इसको बनाएं। आठ लोग हैं जो कि तीन जनरेशन से बिलोंग करते हैं, बोथ और इधर बोथ और none of the parents have alive. अच्छा भाई ठीक है, या तो दोनों जिंदा या तो एक भी जिंदा नहीं। P is the mother of R, P R की मम्मी है तो आर की मम्मी कौन हो जाएंगी? पी। ठीक है। W is a female and is not married to P. W एक फीमेल है लेकिन पी की शादी से होगी नहीं, और ऑब्वियस सी बात है कैसे हो सकती है, पी तो मम्मी है आर की और डब्ल्यू एक फीमेल है और पी से कैसे विवाहित हो सकती है, तो यहाँ पे डब्ल्यू फीमेल है। आगे देखो, U is a son of S, S का एक बेटा है जिसका नाम यू है, ठीक है, यू सन ऑफ एस। और एस के बारे में बोला गया एस की शादी क्या कि एस की जो शादी हुई है ना, S is married to the only sister of V. S की शादी हुई है वी की इकलौती बहन से, तो वी की इकलौती बहन कोई होगी जिसकी शादी एस के साथ हुई है, मुझे नहीं पता वो कौन है, ठीक है। आगे देखो, V is the uncle of Q. Uncle मतलब जाहिर सी बात है क्यू के अंकल होंगे तो नो डाउट बेटा यहां पर क्यू इनका भाई या बहन होगा। क्यों होगा क्यू भाई या बहन? क्योंकि देखो क्यू की मम्मी के भाई मामा। आगे देखो यहाँ पे T is a brother in law of W. W के ब्रदर इन लॉ कौन है? टी, ठीक है, छोड़ो इस लाइन को, हटाओ। और W is not married to S, W की शादी एस के साथ नहीं हुई है। तो यार एक बात बताओ, डब्ल्यू की शादी किससे हुई होगी फिर? आर से हो सकती है क्या? आर की शादी डब्ल्यू से होगी तो डब्ल्यू की जो क्या है बेटा ब्रदर इन लॉ कौन है इसमें? टी है ना, तो टी हो सकता है आर के भाई हो जाए, ऐसा हो सकता है क्या? बिल्कुल हो सकता है, चेक कर लेते हैं। There were only four male and a family. अच्छा एक बात बताओ, आठ लोग होने चाहिए, इसमें कितने हो रहे हैं? ज्यादा हो रहे हैं क्या? चार पाँच छः सात आठ नौ दस, बहुत सारे हो रहे हैं इसमें। चार ये हो गया, पाँच छः सात आठ नौ, कहीं कुछ यहाँ पे झोल है। अब झोल का मतलब कैसे झोल है जरा देखो, एक काम कर ले फिर, ये देखो ये जो लड़ाई लड़ रहे हैं आप लोग ना, ये ऐसे हो जाएगी। ये देखो एस इनके हस्बैंड हो जाएंगे और एस की वाइफ ये हो गई पी, और पी के एक भाई हो जाएंगे वी, और डेफिनेटली we के बाद एस का एक बच्चा होगा यू और एक क्यू होगा, ठीक है। यहां पर यू आ गया और एक क्यू आ गया, ऐसा हो सकता है क्या? एक बार चेक कर लो, ऐसा हो सकता है क्या? तीन और पांच, यानी कि इनके चार बच्चे हैं, आर की शादी डब्ल्यू के साथ। अच्छा एक बात बताओ, चेक करो जरा सा इसमें, P is a mother of R, बेटा आर की मम्मी पी होगी, ठीक है। W is a female, W एक महिला है, and is not married to P, उसकी शादी पी के साथ नहीं हुई है, ऐसा बोला गया है, ठीक है। अगर डब्ल्यू की शादी पी के साथ नहीं हुई तो ठीक है, आगे पढ़ लेते हैं इसमें क्या था। P is a mother of R, ठीक है, और वहां पे डब्ल्यू एक फीमेल है, उसकी शादी हुई ही नहीं है किससे? पी से। U is a son of U is a son of who is married to the only sister of V. अच्छा यू जो है ना एस का बेटा है, यू जो है वो एस का बेटा है। अच्छा भाई एस का बेटा यू हमने किया भी है, और एस जो है ना वी की इकलौती बहन से शादी किया है। हाँ ठीक है, ये भी सही था हमारा। और V is the uncle of Q, Q के अंकल हैं, दिख रहा है भाई। टी जो है वो ब्रदर इन लॉ है डब्ल्यू का, टी ब्रदर इन लॉ है डब्ल्यू का, तो बिल्कुल सही हो गया यहाँ पे। और डब्ल्यू जो है उसकी शादी एस से नहीं हुई है, ठीक है। और they were only four male in the group, four male है बेटा, गिनो जरा, एक दो तीन चार, तो इसका मतलब ये हो जाएगा क्यू फीमेल हो गई। तो क्वेश्चन ऐसा बनेगा बेटा, ठीक है, डन। चलो अब आ जाओ इस पे क्वेश्चन देख लेते हैं जरा सा। आर का डब्ल्यू से क्या रिश्ता है यार, आर जो है वो डब्ल्यू की कौन लगेंगे, हस्बैंड लगेंगे फिर तो। अच्छा यहाँ पे नोटिस करेंगे R is related to W, यहाँ पे कुछ गड़बड़ है, रुक जाओ, कुछ तो गड़बड़ है बेटा, कुछ तो गड़बड़ है, रुक जाओ रुक जाओ। तीन जनरेशन है यहाँ पे गड़बड़ हो रहा है, दो ही जनरेशन निपटा दिया सबको। और रुको, P is a mother of R, P बेटा मम्मी है आर की, ये देखो पी मम्मी हो गई आर की, ठीक है। डब्ल्यू एक फीमेल है और वो उसकी शादी पी से नहीं हुई है, वो तो हो भी नहीं सकती। U is a son of S, एक बार हिंदी में देख लेते हैं इसको, तो इंग्लिश में कुछ गड़बड़ होता है यहाँ पे, कुछ गड़बड़ तो नहीं। पी आर की मम्मी है और डब्ल्यू एक महिला, लेकिन वो पी से विवाहित नहीं है, ठीक है। आगे जरा देखो इसमें, आगे देखो, अब देखो डब्ल्यू एक महिला है और वो पी से विवाहित नहीं है, ठीक है। चलो यहाँ पे इसको मैं मेंशन कर लेना बेटा, डब्ल्यू एक फीमेल है, पी से शादी वैसे नहीं हो सकती उसकी। Okay fine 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 fine. U S का बेटा है भाई साहब, एस का बेटा यू है, ठीक है। एस का जो बेटा है वो कौन हो जाएगा, यू, ठीक है। हाँ, और एस जो कि वी की एक मत, अच्छा इसको इंग्लिश में कर देंगे एस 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 एस, और एस जो है जिसकी शादी हुई है वी की इकलौती बहन से। अच्छा ठीक है भाई, तो वी की कोई एक बहन होगी, नो डाउट इकलौती बहन है जिसकी शादी हुई है किसके साथ, एस के साथ, ऐसा हो जाएगा, है ना। आगे देखो, वी अंकल हैं क्यू के, तो नो डाउट क्यू यहाँ आ सकते हैं, इनकी बहन या भाई हो सकते हैं, ठीक है। और टी जो है वो डब्ल्यू का ब्रदर इन लॉ है, अगर डब्ल्यू का ब्रदर इन लॉ है टी तो ठीक है, डब्ल्यू का ब्रदर इन लॉ कौन है, टी। ऐसा हो सकता है कि डब्ल्यू का एक ब्रदर इन लॉ है, कौन है बेटा वो, टी है, टी मेल होगा इसमें, इसका मतलब है ना। और डब्ल्यू जो कि उसकी शादी क्या है, एस के साथ नहीं हुई है। अच्छा यहाँ पे डब्ल्यू नहीं आ सकता, डब्ल्यू यहाँ नहीं आ सकता, तो इसका मतलब ऐसा लग रहा है मुझे कि यहाँ पे आर आएगा, है ना, ठीक है। और आगे देखो, there is only four male. अच्छा ठीक है, एक काम करते हैं, इसको ऐसे करो कि पी की शादी डब्ल्यू से वैसे भी नहीं हो सकती, इनकी बहन ये हो सकती है क्या, और इनकी बहन होगी तो पी का एक हस्बैंड होगा जिसका नाम टी, क्योंकि जितने भी मम्मी पापा लोग हैं या तो मैरिड हैं हैं या तो गायब हैं दोनों के दोनों, तो यहाँ पे दोनों हैं। डब्ल्यू की ये हो गया क्या, ब्रदर इन लॉ, मतलब जीजा जी, आर हो गया। अब एक बात बताओ, आर जो है इसकी शादी हुई है किसके साथ, एस के साथ हुई है, और आर एस का एक, एस की एक बहन है, बहन नहीं भाई होगा ना, वी अंकल है ना, तो वी अंकल हो जाएंगे क्यू के और यू के, तो यू देखो यहाँ पे मेल हो गया और क्यू यहाँ पे फीमेल होगी। जरा देखो ये सही है क्या? अब मुझे लग रहा है सही है, यहाँ पे सब कुछ ठीक है। यहाँ पे ऐसे देखो सही है बेटा, और चार ही मेल है तो यहाँ पे देखो दिख रहा है एक दो मेल दो तीन चार, चार मेल होगा तो ये फीमेल हो जाएगी। चेक करो जरा एक बार, आंसर चेक करो जरा, मैं साइड हो रहा हूँ, चेक करो बेटा आंसर सही है कि नहीं, जल्दी बताओ। ठीक है डन। चलिए अब देखो यहाँ पे क्वेश्चन देख लें इसमें पहला। अब बताओ आर का रिश्ता किससे, डब्ल्यू से बेटा, आर डब्ल्यू के कौन है? तो आर तो बेटा डब्ल्यू की कौन हो जाएगी, डब्ल्यू की बहन की बेटी, तो नीज लगेगी, भतीजी या भांजी कह सकते हो। बताओ भाई सेम जेंडर वाले कौन कौन है? आर वी है क्या? नहीं। एस क्यू है क्या? एस क्यू, एस क्यू नहीं है। टी क्यू है क्या? टी क्यू, टी क्यू यहाँ पे देखो यहाँ पे नहीं है। डब्ल्यू आर है क्या? हाँ आंसर आएगा डब्ल्यू आर, एस पी नहीं हो सकते, ठीक है ना। नेक्स्ट कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है बेटा बताओ? वी टी का बेटा है क्या? ना। डब्ल्यू वी की सिस्टर है क्या? वी के सिस्टर डब्ल्यू नहीं है बेटा यहाँ पे। आर टी के पापा है क्या? देखो आर टी के पापा है क्या? टी के पापा आर नहीं है। और क्यू आर का बेटा है क्या? हाँ क्यू आर का बेटा कहाँ से बेटी हो जाएगी? आर टी के पापा है, डब्ल्यू वी की बहन है, तो आंसर आएगा क्या? क्यू आर का बेटा है, नहीं होगा। आंसर आएगा क्या? Other than these options, option number B आ जाएगा। दीज ऑप्शन भाई कोई आंसर मिल नहीं रहा इससे। लो ये डन हो गया, खत्म करो उसको। ये वाला ट्राई करो जरा सा, इस क्वेश्चन को पहले अच्छे से पकड़ो, अच्छे से पकड़ो। मैं साइड हो जा रहा हूं इस क्वेश्चन को देखो, वीडियो को पॉज करके और एक बार जरूर बनाना, क्योंकि पॉज करके बनाओगे तो सही बनेगा। आप सिर्फ ऐसे मत कर लेना कि यहां पर सिर्फ आंसर देने की कोशिश करोगे यहाँ पे, ठीक है। चलो अब देखो जरा सा इसका आंसर पकड़ते हैं। एक वर्ड है यहाँ पे, कौन सा? F A R M Y A R D, है ना भाई साहब, डन। अब इसमें क्या बोला गया, अगर इस शब्द के थर्ड सिक्स्थ, थर्ड सिक्स कौन कौन सा यार, मैं डायरेक्टली लिख क्यों ना उठा लेता मैं ना। थर्ड यानी कि आर पाँच छः तीन चार पाँच छः और ये ए, ठीक है। और एक एक और वर्ड है इसका चौथा और छठवां, छठवां जो है चौथा ये पाँच छः ई, टी और ई, ठीक है। तो भाई अगर इनसे मिलके कोई मीनिंगफुल वर्ड बन सकता है तो उसका दूसरा लेटर कौन सा आएगा, या फिर एक से ज्यादा वर्ड बनते हैं तो आंसर जेड आएगा, सॉरी एक से ज्यादा वर्ड बनते हैं तो एक्स आएगा, और जेड के अगर नहीं बनेगा तो ऑब्वियस बात है एक रेट बन गया, एक तो टीयर बन रहा बेटा, रेट हो गया, टीयर हो गया, और कुछ भाई और कुछ तो बनेगा, और अगर बनता भी है तो हमको करना क्या है इसमें? इसने क्या बोला, mark X as your answer if more than one, तो ज्यादा सोचना नहीं, दो तो आपके साफ साफ दिख रहे हैं इसमें, ठीक है। T A R E, tier बन जाएगा, टीयर तो बन गया यहाँ पे, अरे ठीक है, तीसरा जो भी बनेगा वट एवर, हमारा आंसर तो आएगा इसका X X X X X, ठीक है। चलो इतना दिमाग नहीं लगाना बेटा, एग्जाम में इतना टाइम वैसे भी नहीं मिलता हमको। लो भाई ये क्वेश्चन क्या है भाई, अलग अलग डिस्टेंस पे सात लोग खड़े, इसका दिमाग लगाओ जरा, आंसर निकालने की कोशिश करो। मैं साइड हो जा रहा हूँ, वीडियो को पॉज करो, इसको पॉज करके सॉल्व करने की कोशिश करो। चलो इसको बनाते हैं बेटा जल्दी से। ये देखो सात लोग हैं, आप लोग वीडियो को पॉज करके ट्राई जरूर कीजिएगा। सात लोग हैं जो कि अलग अलग दूरी पर है। पी जो है वो सात मीटर नॉर्थ है क्यू के, भाई क्यू के नॉर्थ में पी होने वाला है सात पे, ये लो ऐसे सात पे हो गया पी, ठीक है। आगे क्या बोला गया, एंड दो मीटर ईस्ट है ओके, ये जो क्यू है ना पी, पी पी स्टैंडिंग, ये जो पी है वो सात मीटर क्यू के नॉर्थ में और दो मीटर ईस्ट है ओके, ये देखो दो मीटर हो गया, ठीक है। और एन जो है वो तीन मीटर साउथ है ओके, एन जो है वो तीन मीटर साउथ है ओके, ये हो गया, ठीक है। और तीन मीटर ईस्ट है एम के, ये जो एन है वो ओ के साउथ में तीन है और एम के ईस्ट में तीन हो जाएगा बेटा, ऐसे बोला गया इसमें, ठीक है ना। Q is standing four metre west of R, Q R के वेस्ट में चार पे है, तो ये देखो ऐसा हो जाएगा चार पे, ठीक है। आगे देखो यहाँ पे क्या था, और आर जो है वो दो मीटर साउथ है किसके, एस के, ये देखो एस के साउथ में दो मीटर पे आर हो जाएगा। और what is the distance of S respect to M, S के रिस्पेक्ट में एम की डिस्टेंस क्या होगी। अच्छा एक बात बताओ, ये डिस्टेंस जो आपको दिखाई दे रही है ये तीन है और ये कितना बेटा, ये सा, सात है, तो ये यहां तक तीन हो जाएगा तो ये चार हो जाएगा, और इस चार में भी ये मान लेते हैं यहां तक दो है तो ये भी दो हो जाएगा, ठीक है ना। तो आपको बताना है क्या, किसकी, एम और एस की डिस्टेंस बताना है इसमें ना, डायरेक्शन बताना है क्या, डायरेक्शन डायरेक्शन। तो एक बात बताओ, एम तो ऊपर होगा, एस नीचे होगा थोड़ा सा ना, इसको थोड़ा सा नीचे कर दो, ये थोड़ा नीचे हो जाएगा बेटा, एस यहाँ कहीं होगा, ये दो मीटर है, तो एम के इधर नहीं होने वाला, तो कहाँ होगा बेटा, एम के साउथ ईस्ट में आ जाएगा, साउथ ईस्ट में आंसर आएगा ऑप्शन लास्ट वाला। देखो एम के सीधे में नहीं जाएगा क्योंकि ये डिस्टेंस देखो आपको तीन के बाद ये चार है और ये दो पे ही है, एस यहाँ कहीं होगा, यहाँ पे ना, तो एम के साउथ ईस्ट में ही तो आएगा बेटा, ठीक है, डन। एक ही क्वेश्चन था क्या इससे? हाँ भाई एक ही क्वेश्चन था। ये देखो ट्राई करो, ये क्वेश्चन ट्राई करो जल्दी से, छोटा सा क्वेश्चन है, ये भी बनने वाला क्वेश्चन है भाई, ठीक है। इंग्लिश में देख लो जरा इसको जल्दी से, इंग्लिश में देखो जल्दी से, सॉल्व करो इसको भाई। वीडियो को पॉज करके ट्राई करने की कोशिश करना है आपको।
Done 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 done, चलो आ जाओ। अब उसके बाद देखो क्या था, जुलाई में क्या था। In a July every year a travel company choose and a lucky winner to go on a trip to Fiji. One person won the trip in each year from 2005 to 2011। ठीक है बेटा, यहाँ पे ऐसा बोला गया, क्या बोला गया इसमें कि ठीक है, when the offer was not given, two person won the trip in between M and G। अच्छा ठीक है, यहाँ पे काम कर लेते हैं, यहाँ पे पहले साल लिख लेते हैं, कौन कौन से साल है बेटा, और आपको साल दिया गया है 2005 से 2011 तक का। ठीक है, तो अगर 2005 से 2011 तक का साल लिखना है तो यहाँ लिख लो पहले, ये देखो 5 6 7 8 9 10 11, ये साल हो गए। अब देखो यहाँ पे एक्सेप्ट इन 2009, मतलब 2009 में ये लकी नहीं निकला था, तो यहाँ पे डैश आ जाएगी, ये, ये, ये कैंसिल है, इसमें कुछ नहीं आ सकता। ठीक है, अब देखो क्वेश्चन की फर्स्ट लाइन क्या बोली गई थी कि दो लोगों ने ट्रिप जीती थी एम और जी के बीच में, है ना, एम और जी के बीच में दो बंदे चाहिए मुझे बेटा, एम और जी के बीच में दो बंदे चाहिए, मुझे नहीं पता तो इसको लिख लूंगा, एम और जी के बीच में दो बंदे चाहिए। ठीक है, अब आगे पढ़ लेते हैं नेक्स्ट लाइन, नेक्स्ट लाइन पढ़ लेते हैं इसकी क्या थी। एम और जी के बीच में दो लोग हैं और there were two year in between trip won by D and A. D और ए के बीच में दो का गैप होने वाला है। ठीक है, इसको भी लिख लो बेटा कि डी और ए के बीच में दो का गैप होगा, हो सकता है ए ऊपर और डी नीचे हो। O won the trip in immediately year after A. अच्छा, ओ जो है वो ए के जस्ट बाद होने वाला है। ठीक है, तो ए के जस्ट बाद ओ हो जाएगा। ठीक है, Y won before G, G के पहले कभी वाई होने वाला है, जी के पहले कभी वाई जीतता है ट्रिप, है ना, but not an immediate year before. ठीक है, जी के जस्ट पहले नहीं। और एम वॉन बिफोर 2010, 10 के पहले कहीं पे एन आएगा, 10 के पहले आएगा एम, तो एम कहीं भी आ सकता है, 8 7 6 5 में आ सकता है। ठीक है, तो एक बात बताओ, अगर एम यहाँ आ सकता है तो अब आपको इसको रखना पड़ेगा बेटा, रखना पड़ेगा। हमारे पास कोई अब डेटा नहीं है, अब या तो तीन चार केस लेके चलो कि चार केस बना लो, एम को यहाँ, एम को यहाँ, एम को यहाँ, एम को यहाँ, चार केस बना के रखो। अगर एम को यहाँ रखोगे, एक और दो छोड़ के जी यहाँ आ जाएगा बॉटम पे। ठीक है, और आपको पता होगा कि एक साल में तो ऑर्गेनाइज हुआ ही नहीं था, तो एम के बाद इसको काउंट नहीं करोगे, एक छोड़ के दो छोड़ के जी आ नहीं सकता। तो इसका मतलब यहाँ पे ये हो जाएगा कि एम की या तो ये केस बनेगा, या तो ये, या तो ये, तो तीन केस बनने वाले हैं बेटा इसके। तो आप जल्दी से तीन केस इमेजिन कर लो, यहाँ पर तीन केस इमेजिन कर लो, जिसमें से आपको एक केस तो आपका डन हो गया, खत्म हो जाएगा। और इन तीन केसेस में हमको एम को रखना है, एक पे हमको एम टॉप पे रखते हैं, ठीक है बेटा, एम को कहाँ रखा है, टॉप पे। और अगर एम को टॉप पे रख दिया, ठीक है बेटा, यहाँ पे, तो एक और दो छोड़ के यहाँ जी आएगा। इसमें यहाँ रखा तो एक और दो छोड़ के जी नीचे रखना पड़ेगा मुझे, और इसमें एम को रखा तो एक और दो छोड़ के जी यहाँ आ जाएगा। ठीक है, तो एम और जी का डेटा तो हो गया भाई। और आपको पता है कि जी के ऊपर जो है वो वाई होगा, तुरंत ऊपर नहीं होना चाहिए, तो जी के ऊपर वाई इसमें कहीं हो सकता है। अच्छा, डी और ए के बीच में दो का गैप होना चाहिए बेटा, जरा देखो एक बार, दो का गैप डी और ए के बीच में कहाँ से आएगा, डी और ए के बीच में कहाँ पे आएगा, अगर ध्यान से समझने वाली बात है बेटा, डी और ए के बीच में दो का गैप चाहिए मुझे, और उसमें दो गैप में दो पर्टिकुलर साल होने चाहिए। तो अगर डी को यहाँ रखूं, एक और दो छोड़ के ए नीचे आ सकता है और वाई यहाँ आ सकता है, ठीक है, ठीक है, छोड़ो जरा सा। अच्छा एक बात बताओ, हमको भी एक बात बोली गई थी कि ए जो होगा वो कहाँ पे होना चाहिए बेटा, ओ के जस्ट ऊपर, तो यहाँ तो आ नहीं सकता, तो इसका मतलब ये बात तय हो जाएगी कि यहाँ पे डी रखा तो एक और दो छोड़ के यहाँ ए आ जाएगा और यहाँ आ जाएगा ओ और यहाँ आ जाएगा वाई, ये तो बन गया बेटा। यहाँ देखो डी के बाद रखें तो डी के बाद देखो यहाँ पे अगर डी को हम यहाँ रखते हैं तो सॉरी यहाँ नहीं आएगा डी, इसमें यहाँ नहीं आएगा। देखो डी को अगर मैं यहाँ रखूँ तो एक और दो छोड़ के यहाँ ए आ नहीं सकता क्योंकि ए जस्ट नीचे होने वाला है। तो यहाँ पे डी को यहाँ रखूँ तो एक और दो छोड़ के अगर मान लो मैं यहाँ ए करता हूँ तो ए किसके जस्ट ऊपर होगा, ओके, तो ओ फिर आ ही नहीं पाएगा। तो ये वाला केस गलत है बेटा, और ये वाला केस भी मेरे ख्याल से गलत होगा, ये तो क्योंकि बन के आ चुका है, मेरे ख्याल से इसको भी बनाने की जरूरत नहीं। आंसर आएगा ये वाला, देखो ध्यान से, ठीक है, आंसर आ चुका है आपका बेटा, ध्यान से देखो। चलो अब इसके चार आंसर चेक करें खटाक से। यहाँ पे इसको मैं हटा देना पसंद करूंगा, ये हटा दो सब कुछ नहीं आएगा, चार पांच केस की जरूरत नहीं पड़ेगी। बताओ how many person won the trip after A, A के बाद कितने लोगों ने ट्रिप जीती बेटा, तो सिर्फ एक बंदे ने, वन, आंसर आएगा वन। भाई बताओ पांच एक जैसे हैं, पांच में से चार एक जैसे, कोई एक अलग है। एम वाई की बात करें अगर तो एम वाई देखो यहाँ पे एक का गैप करके, वाई डी की बात करें तो वाई डी का गैप तुरंत है, डी जी की बात करें तो ये भी एक का गैप है, जी ए आपका देखा जाए तो यहाँ पे ए ओ, तो यहाँ पे नोटिस करोगे, यहाँ पे आप नोटिस करोगे कि यहाँ पर एम वाई का एक गैप है, वाई डी बिना गैप के है, जी डी का एक गैप है और जी ए। तो अब यहाँ पे तो छोड़ो, अब इसके बाद जरा इवन ऑड का लॉजिक देख लो। एम वाई दोनों ऑड में है, वाई डी की बात करें तो वाई डी भी यहाँ पे ऑड और इवन दिख रहे हैं। डी जी की बात करो बेटा, डी जी दोनों इवन आ रहे हैं, जी ए की बात करें इवन आ रहे हैं, ए ओ की बात करें तो ए ओ की बात करें तो यहाँ पे ऑड आ रहे हैं। तो यहाँ पे इसका आंसर क्या आएगा, किस बेसिस पे आप यहाँ पे डिसाइड करेंगे, जरा इस पे देखो तो यहाँ पे सब कुछ ठीक है, यहाँ पे सब कुछ ठीक दिखाई दे रहा है बेटा, लेकिन इसका आंसर क्या आएगा जरा चेक करके बताओ मुझे। दो मिनट लगेगा इसका आंसर निकाल के बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा और किस तरह से हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है, ठीक है भाई। अब देखो अगर इसमें की एक बात करें, अगर हम यहाँ पर देखो, मैंने एक बार हर चीज करके दिखा दी आपको, एम वाई से देखा ऑल्टरनेट गैप है, वाई डी, इससे भी कुछ नहीं मिल रहा। तो अब एक काम करेंगे, इसमें लास्ट चीज मैं आपको बताने जा रहा हूं, आपको दिया मैंने मौका, अब मैं इसको सॉल्व करके बताता हूं। देखो यहाँ पे एक चीज देखो ध्यान से, एम वाई, तो वाई जो है वो एम के बाद जीतता है, वाई डी, इसमें देखो वाई जो है डी के पहले आ गया, ठीक है, एम पहले जी था, उसके बाद वाई, इसमें उल्टा हो गया डी जी। तो आप देखो डी के बाद कौन आ रहा है, जी आ रहा है, सीक्वेंस बिल्कुल सही जा रहा है। जी ए, जी के बाद ए जाता है इस पे, और ए ओ, तो बाकियों में देखो आप उल्टा जो रिवर्स ऑर्डर है वो सिर्फ सेकंड में आ रहा है, बाकी जगह क्या है अलग हो जाता है। तो आंसर इसका आएगा कौन सा, ये वाला आंसर आएगा। हाँ, बताओ भाई, which of the following person won the one in between Y and the one 2007, 2007 और वाई के बीच में कौन आ रहा है यार? Which of the following persons won in between Y and the one who is in 2007। अच्छा एक बात बताओ, यहां पर इस क्वेश्चन में जो आप देखोगे, मैंने कुछ गलत लिखा है क्या? एक चीज जरा ध्यान से पढ़ना है इसमें बेटा, रुक जाओ एक सेकंड रुक जाओ, यहाँ पे कुछ मुझे थोड़ा सा डाउट लग रहा है इसमें, एक चीज डाउट लग रही बेटा इसमें, रुक जाओ रुक जाओ, डाउट ये लग रही ना इसमें, जो बहुत बात बोली गई थी ना कि डी और जी, डी वाला ए वाला कि टू इयर्स था, ये देखो गड़बड़ यहाँ पे हुआ था, दो साल होने चाहिए डी के और ए के बीच में, तो ये डी और वाई की जो जगह है बेटा वो थोड़ा चेंज हो जाएगी, यहाँ डी होगा यहाँ वाई होगा। अब साल बोलेंगे तो इसको भी कंसीडर करेंगे, एक और दो छोड़ के ए, मेरे ख्याल से ये एक बहुत बड़ा मिस्टेक हो गया था यहाँ पे, ठीक है। आ, ये तो सही था बेटा, ये वाला आंसर सही था हमारा, और इसका आंसर हमारा सही था क्या, एम वाई ठीक था, वाई डी ठीक था, डी जी सही था, जी ए सही था, ए ओ सही था इसमें, है ना। एम वाई और Y D, D G, D G के बाद क्या था इसमें, जी ए और ए ओ। तो इसका आंसर क्या आएगा बेटा, इस वाले क्वेश्चन का आंसर हम लोग का जो आंसर होगा अब चेंज हो जाएगा, इसमें जो आंसर होगा वो चेंज हो जाएगा। अच्छा एक बात बताओ, यहां पे एक बात बताओ मुझे, यहां पे देखो जरा सा, बाकी के बाद आप नोटिस करोगे कि कंसिस्टेंटली यहां पर हमारे साल पड़ रहे हैं आपको, M Y, Y D, D G, लेकिन जी के बाद एक साल का गैप जो बना था, इस वजह से ये पेयर जो हमारा क्या होगा आंसर में आ जाएगा, ठीक है, जी ए आंसर हो जाएगा बेटा। ये देखो मिस्टेक हम लोग कर दिए थे यहाँ पे, ध्यान नहीं दिए थे, और ये जो कहानी है अब देखो चेंज हो गई यहाँ पे। Which of the following person won between Y and 2007, तो यहाँ पे विच ऑफ द पर्सन क्या बोला था, which which of the following person won in between Y and the one who won in 2007। भाई 2007 और वाई के बीच में कि, कितने लोग आएंगे इसमें, वाई और 2007 के बीच में कितने लोग आ रहे हैं बेटा, देखो इसका आंसर बताओ, वाई और 2007 भाई बताओ, वाई और 2007 के बीच में से जीतने वाला कौन था? सिंपल सा क्वेश्चन है भाई, इसका आंसर तो मेरे ख्याल से आपके हिसाब से क्या आएगा इसका आंसर, इसका आंसर जो आएगा वो क्या हो जाएगा, ध्यान से देखो भाई, तो इसका आंसर आएगा जीरो। वाई और 2007 की बात करेंगे तो जीरो हो जाएगा, जीरो आंसर आएगा, इसका मतलब नन ऑफ दीज आएगा, नन ऑफ द अबव आएगा इसका आंसर, ठीक है। चलिए बस मात्र चार क्वेश्चन और हैं, जल्दी से उड़ा देते हैं इसको।
भाई 2006 में किसने ट्रिप जीती थी? 2006 में ट्रिप जीती थी वाई ने। आंसर आएगा सी ऑप्शन, वाई आ जाएगा। अगला देखो यहाँ पे who won immediate after D, D के जस्ट बाद कौन आएगा? तो आपका हो गया सर इसका आंसर जी आ जाएगा, ठीक है, G is the right answer. और आगे देखो जरा सा यहाँ पे ये वाला क्वेश्चन, ठीक है, मैंने आपसे कहा था कि चार आपको क्वेश्चन में से एक कोई क्वेश्चन दूंगा बेटा, एक क्वेश्चन होमवर्क में दूंगा, तो ये मैं चाह रहा हूं कि इस क्वेश्चन को आप कमेंट करें बेटा, आप हिंदी में पढ़ लीजिए, इंग्लिश में पढ़ लीजिए और उसको कमेंट करके मुझे रिप्लाई कीजिए। बहुत छोटा सा क्वेश्चन है कि सात तैराकी चैंपियन नाम दे दिया गया इनके, जो कि अलग अलग चार जो स्टाइल होती है स्विमिंग की, उसमें क्या करते हैं वो एक्सपर्ट्स हैं, ठीक है। अब आपको बताना इसमें क्या है कि ये क्वेश्चन जो है वो कितना तरीके से आप इसको सॉल्व कर सकते हो। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है और इसको आप सॉल्व करके दिखा दो। इंग्लिश में देख लो बेटा इसको जल्दी से, इंग्लिश में देख के देख लो। अब इससे देखने वाली बात यह है कि क्वेश्चन कितने बनते हैं भाई, क्वेश्चन कितने बनते हैं, किस तरीके से यहाँ पे बनते हैं, ठीक है। लो भाई इसका पहला क्वेश्चन का आंसर देखो, इसका आंसर कमेंट करके बताओ। इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, मुझे आप सोल्यूशन मत देना, सिर्फ आंसर आंसर दे देना, तो उस समय समझ में आएगा। मैं होमवर्क हर बार आपको देके जाता हूँ, इस बार भी देके जा रहा हूँ, कमेंट में आपका वेट करूंगा मैं, और इस कमेंट का जो आंसर होगा आपके लिए बहुत शानदार होने वाला है, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन देख लो यहाँ पे। अच्छा क्या बात है, एक छोटी सी पजल से पांच क्वेश्चन एक एग्जाम ने लग रहा दिया आपको। ये देखो क्या बात है, सिंपल सा क्वेश्चन है और आपको कितने सारे क्वेश्चन दिए गए। मेरे ख्याल से पूरा खेल जो है वो इसी पर डिपेंड था और ये पूरे पूरे क्वेश्चन यहीं पे आपके सॉल्व हो गए। तो मेरे ख्याल से लास्ट पांच क्वेश्चन थे ये। होमवर्क तो मुझे देना था आपको, इसलिए मैंने आपको दे दिया। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। क्वेश्चन सिंपल थे, अच्छे थे, लेकिन थोड़ा घुमाऊ थे। क्वेश्चन देखो मिसमैच हो रहे थे, लाइन को जल्दी जल्दी के चक्कर में गलत पढ़ने से आपका गलत हो सकता है, जो मैंने आपको दिखाया होगा कि मैंने यहाँ पे जल्दी से कोई लाइन पढ़ी, ध्यान नहीं दिया और क्वेश्चन एरर हुआ, लेकिन आगे जाके हम संभल गए क्योंकि वहाँ पे ऑप्शन थोड़ा सा हमको समझ में आ गए थे, ठीक है। तो आई विश आपको मजा आया हो। तो मिलते हैं अगली क्लास में एक और लास्ट सेशन के लिए। तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया। ऐसे ही पढ़ते रहें, आगे बढ़ते रहें। अच्छा, हमारे सेशन आप हमारे ऑफिशियल वेबसाइट से भी देख सकते हैं, magnet brains डॉट कॉम जाइए, लिंक आएगा, क्लिक करिए, डैशबोर्ड में ऐसा कुछ आएगा जहां पे आपको जाना है, बैंक इंश्योरेंस पे क्लिक करोगे, आपके सामने पूरी पूरी लिस्ट खुल के आ जाएगी। जाइए और सिंपल तरीके से उसको देखिए, ठीक है। तो मिलते हैं कल इसी आ, क्या कहते हैं तरीके के साथ एक और मॉडल पेपर लेके, और आपकी उम्मीद है कि उस पेपर में भी पूरे नंबर आएंगे, ठीक है। Thank you so much guys, take care and keep practicing. जय हिंद।